हेलो गाइस, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं हूं Rishav prasad, aapki manzil के सफर में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो जैसा हमारा ग्राफ बेस्ड सीरीज जो हमारा पूरा चल रहा था, इसमें आज हम फिर एक नए ग्राफ के साथ आप सभी से मिल रहे हैं, जिसमें देखेंगे कि किस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं और किस तरीके से उसे हमें सॉल्व करना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस ग्राफ के क्वेश्चन को। Study the given graph carefully and answer the following question. यहाँ पे आपको चार क्वेश्चन दिए हुए हैं, इस ग्राफ को आपको ध्यान से देखते हुए इन चारों क्वेश्चनों को आपको सॉल्व करना है। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है जो आपका सेटलमेंट चैप्टर में आपको मिल जाएगा, क्लास वन टाउन में कितने लोग रह रहे हैं, आप इस ग्राफ के माध्यम से देख पा रहे हैं। ये क्लास टू टाउन है, class three, class four, class five और क्लास फाइव का, आ, क्लास सिक्स का आपका यहाँ अर्बन पॉपुलेशन का परसेंटेज दिया हुआ है कि किस क्लास में कितने अर्बन पॉपुलेशन रहते हैं अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस के मुताबिक। सबसे पहला क्या क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है, which class of town constitute the minimum share of distribution of urban population. किस क्लास में सबसे कम अर्बन पॉपुलेशन रहता है, आपको ये बताना है। हर एक क्लास का यहाँ पे इंडिविजुअली अर्बन पॉपुलेशन का परसेंटेज दिया हुआ है, class one, class two, class three, class four, class five, class six. तो आपको बताना है कि अर्बन पॉपुलेशन सबसे कम किस क्लास में है। नॉर्मली आप इस ग्राफ को देख के ही बता पा रहे होंगे कि सबसे कम किसमें है। ये आपका सिक्स नंबर में आप देख पा रहे हैं बहुत ही कम जो है अर्बन पॉपुलेशन है। तो आप यहाँ पे जो राइट आंसर होगा किसमें मिनिमम है, तो सिक्स क्लास, आंसर डी, ये इसका राइट आंसर होगा क्योंकि यहाँ पे मिनिमम शेयर है। ठीक है, उसके बाद अगर हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू को, which classes of town constituents more than 50% of the urban population. किसमें, किस क्लास में 50% से भी ज्यादा अर्बन पॉपुलेशन है। यहाँ पे आपको क्लास अलग-अलग दिख रहे हैं, तो किस क्लास में 50% से ज्यादा है। नॉर्मली अगर क्लास वन को हम ऐसे बांटे ऊपर से लेकर यहाँ तक, तो ये 50% आ जाता है, यानी कि 50% से भी हमारे पास ज्यादा है किसमें, क्लास वन टाउन में, यानी कि क्लास वन में अर्बन पॉपुलेशन सबसे ज्यादा होते हैं। ये बात आपको अच्छे से याद भी रखना है। तो क्लास वन टाउन यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा। उसके बाद हम अपने क्वेश्चन नंबर थ्री को चलते हैं, which two classes of town likely to have similar distribution of urban population. अब आपको इस ग्राफ को देखते हुए बताना है कि किस दो क्लास में जो अर्बन पॉपुलेशन है वो इक्वल है, यानी कि वन टू थ्री फोर five six, इन छह में से किन्हीं दो में बिल्कुल सेम है। तो आपको इस ग्राफ को देखते हुए जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर बताइए कौन सा है। मैं थोड़ी देर में आपको आंसर बताता हूँ कि इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए। क्या क्लास टू थ्री में एक है, थ्री फोर में एक है, टू फोर में एक है, या टू फाइव में एक है, या टू सिक्स में एक है। तो नॉर्मली आप ड्राइंग देख के इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि किसमें ज्यादा है। सोच लिया आपने, तो इसका राइट आंसर होगा क्लास टू और क्लास थ्री। इन दोनों को देखिए, इन दोनों का जो शेयर है बिल्कुल ही सेम है। इस वजह से क्या होगा, इन दोनों का सिमिलर हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू एंड ऑप्शन थ्री, ये राइट आंसर हमारा है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक जरूर करें, क्योंकि अगर आप एक बार लाइक करते हैं तो यूट्यूब के एल्गोरिदम को समझ में आ जाता है कि आपको ये इस टाइप के वीडियो आपको अच्छे लग रहे हैं, तो और भी वीडियो रिकमेंड किया जाएगा यूट्यूब के द्वारा। तो आप जरूर लाइक एटलीस्ट करें वीडियो को। ठीक है, हम अपने चौथे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं क्या है। इफ क्लास वन टाउन है population size of one lakh and more, तो क्या बताया गया है कि क्लास वन टाउन में एक लाख से ज्यादा पॉपुलेशन है। कितना? एक लाख से ज्यादा पॉपुलेशन है, ज्यादा है, एंड वन लाख से ज्यादा है। एंड क्लास थ्री टाउन में क्या बता दिया है, थ्री टाउन में twenty thousand to forty nine thousand nine hundred ninety nine यहाँ पे डाटा दिया है, ये क्लास थ्री में है। तो आपसे पूछा गया है which of this is mostly likely to be the population size of the class five town. Four का दिया हुआ नहीं है, फाइव का आपको पूछ लिया कि फाइव का क्या होगा, आपको ये आइडेंटिफाई करके इस चारों में से बताना है। तो जाहिर सी बात है अगर वन क्लास में एक लाख या उससे ज्यादा है, क्लास थ्री में बीस हजार से लेकर forty nine thousand nine hundred ninety nine, यानी कि कम रहा है, एक लाख से ये क्या हो रहा है, कम रहा है। तो क्लास फोर में और कमेगा और क्लास फाइव में और कमेगा। तो लगभग देखिए कि पचास हजार से कौन सा कम है नीचे, ये तो दो लाख से, इससे तो ऊपर होगा ही नहीं। सेवेंटी फाइव टू एक लाख मतलब ninety nine thousand nine hundred ninety nine, उसका फिफ्टी थाउजेंड से लेकर seventy four thousand nine hundred ninety nine, ये भी नहीं होगा क्योंकि ये क्लास थ्री टाउन से ज्यादा हो जा रहा है, मुझे और नीचे जाना है, माइनस करना पड़ेगा। तो लगभग फाइव थाउजेंड से लेकर nine thousand nine hundred ninety nine ये हमारा राइट आंसर होगा। क्लास फाइव टाउन में ये पॉपुलेशन का साइज होगा। तो कुछ कुछ क्वेश्चन के आंसर आपको क्या करने होंगे, थोड़े अपने आइडियाज का वहां पे प्रयोग करके प्रेजेंस ऑफ माइंड के थ्रू आपको लगाना होगा। हर चीज आपको इस ग्राफ में नहीं मिल जाएगा, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो इस तरीके के चार क्वेश्चन जो मैंने कराया, इस तरीके के हमारे क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, एक एक करके मैं बहुत सारे सीरीज करा चुका हूं ऑलरेडी, जिसमें आप बहुत सारे क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं, जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा अलग अलग टाइप का क्वेश्चन चल ही रहा है, पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चन चल रहा है, एमसीक्यू का सीरीज कंप्लीट हो चुका है, ग्राफ बेस अभी हम कर रहे हैं, सोर्स बेस्ड, पिक्चर बेस्ड, हर चीज में हमारा चल रहा है। तो आप हमारे साथ बने रह सकते हैं और इस तरीके के वीडियो का लाभ उठा सकते हैं। मिलेंगे आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और मुस्कुराते तो जरूर रहें। जय हिंद, जय भारत।